हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं bholi और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। वीडियो शुरू होने से पहले आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की recipe.
आज हम बनाएंगे sujikepapadkirecipe। ये खाने में बहुत टेस्टी होती है और बहुत ही जल्दी बन करके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी suji लिया है। आप एक ही कटोरी या कप का मेज़रमेंट कीजिए और सारी चीज़ें उसी के हिसाब से डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस वाली कटोरी से एक कटोरी suji लिया है और इसे छान लिया। अब आधा छोटी चम्मच यहाँ पर नमक है, आधा छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च है, एक चम्मच जीरा है। एक कढ़ाई में हम पानी डालेंगे। तो जिस कटोरी से हमने suji नाप करके लिया है उसी कटोरी से हम यहाँ पर आठ कटोरी पानी डालेंगे। तो एक कटोरी suji है तो आठ कटोरी मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ। आठ का नौ कर लीजिए, पर कम नहीं होना चाहिए पानी, क्योंकि भले थोड़ा सा पतला हो जाए पर गाढ़ा नहीं होना चाहिए। अब इसमें नमक, जीरा और कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। तो पानी में अब हल्का हल्का बबल्स आना चालू हो गया है। तो यहीं पर हम suji डाल देंगे। suji डालने के बाद हमें रुकना नहीं है, कंटिन्यू चलाना है, नहीं तो इसमें नीचे बैठने लगेगी ये और लम्स भी आ जाएगी। अगर आप इसे ज़्यादा मात्रा में बनाना चाहते हैं तो बस एक का आठ रखिए पानी। जिस भी कटोरी या कप से आप बनाएंगे उसी के हिसाब से आप बना, पानी डालिए। यहाँ पर आप इसे ज़्यादा मात्रा में भी बना करके रख सकते हैं और ये साल भर ख़राब भी नहीं होने वाला। अगर आपने किसी को बिना बताए खिलाया ना तो कोई पहचान भी नहीं पाएगा कि आपने इसे suji से बनाया है। इतनी टेस्टी थी ये papad. तो देखिए इतना पतला हमें उतारना है। गैस को हम बंद कर लेते हैं। इस तरह से एक कलछी से उठा के देखेंगे और इसके ऊपर अलग से एक लेयर बन जाती है इसमें। और इस तरह से अगर हम उंगली से खींचेंगे तो एक लाइन ड्रॉ हो जाती है। तो यही इसकी पहचान है। इतना ही गाढ़ा हमें उतारना है इसे। एक पॉलीथीन में हम इस, इसको डालते जाएंगे और इस तरह चम्मच के उल्टे साइड से इसे हम फैलाते जाएंगे। तो जिस तरह से डोसा बनाते हैं ना हम, बिल्कुल वैसे ही हल्का हल्का सा इसे फैलाते जाना है और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं करना है यहाँ पर papad को, नहीं तो आप पलटेंगे उसी टाइम ये टूट जाएगी। तो देखिए कितना आसान है इसे बनाना। और ये दस मिनट में ही मैंने इतना सारा papad बना करके तैयार कर लिया है। और बिल्कुल एक कटोरी ही suji लिया है मैंने, उसमें कितने सारे papad बन करके रेडी हो गए। आपके यहाँ अगर धूप नहीं आती है तो आप पंखे के हवे में भी इसे सुखा सकते हैं। और ये देखिए एक ही दिन में ये पलटने लायक हो चुकी है और ये बहुत आसानी से पलट भी जाती है। और ये सूखने के बाद देखिए।
ये देखिए बहुत ही ट्रांसपेरेंट है और देखने में कितने सुंदर से लग रहे हैं ये papad. बहुत जल्दी सूख करके ये रेडी हो गई है। तो देख रहे हैं ना, एक कटोरी से कितने ढेर सारे papad बन करके तैयार हुए हैं। चलिए अब इसे मैं तल के दिखाती हूँ आपको। देखिए तलने के बाद भी आपको समझ में आ जाएगा कि ये कितने कुरकुरे से बने। जैसे हम चावल के आटे से बनाते हैं ना papad, बिल्कुल वैसे ही बना है ये। बिना सोडा के ही ये कितने टेस्टी बने। तो देखिए तोड़ करके देखिए पता चल जाएगा आपको। इसमें ओरिजिनल आवाज़ डालने वाली थी, पर बैकग्राउंड में बहुत सारी आवाज़ें थी, इसलिए मैं नहीं डाल पाई, नहीं तो आप लोगों को सुनाती। बहुत ही टेस्टी papad बने हैं हमारे, तो आप ज़रूर ज़रूर इसे ट्राई करके देखिए एक बार। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।